तो ये हमारा Hero Honda hundred CC bike का किक शाफ्ट है और ये रैचेट गियर हैं दोनों और ये वाइसर है और ये दो लॉक है और एक ये कॉलर बुश है। तो इसमें हमें इसकी setting करनी होती है दोस्तों। अगर इसकी setting एक्यूरेट नहीं हुई तो कुछ इस तरीके की साउंड आती है। मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखा रहा हूँ कि किस तरीके की साउंड आती है। तो जहाँ अभी हम यहाँ पे किक ज़्यादा दबा रहे हैं तो ज़्यादा आवाज़ कर रहे हैं और कम दबा रहे हैं तो हल्की आवाज़ हो जाती है। इसी तरीके से अगर setting ज़्यादा आउट होगी तो आवाज़ ज़्यादा करेगी और setting कम आउट होगी तो कम आवाज़ करेगी। तो अभी आपने वीडियो देख लिया कि किस तरीके की साउंड आती है अगर इसकी एक्यूरेट setting ना हो तो। इसकी एक्यूरेट setting कैसे करनी होती है दोस्तों, वो मैं आपको इस वीडियो में एंड तक बताऊंगा। बहुत छोटी सी वीडियो है, एंड तक देख लीजिए, आपके बहुत काम आएगी। जिन लोगों को पता है उन लोगों के तो काम की चीज़ नहीं, क्योंकि उनको अच्छी तरीके से पता ही है, लेकिन जिन लोगों को पता नहीं उनके लिए बहुत काम की वीडियो है दोस्तों। तो इसको एंड तक देखते रहिए। चलिए इसको इसमें setting करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो किक शाफ्ट में जो रैकेट पड़ेगा वो हमारा ये वाला है, ठीक है। इसकी कोई setting नहीं, इसको डायरेक्ट यहाँ से डाल देना है। उसके बाद ये जो यहाँ पर आपको एक खांचा कटा हुआ दिख रहा है ये वाला, इसमें लॉक पड़ेगी। उससे पहले यहाँ पर ये एक बारीक वाइसर डालनी होती है। यहाँ से वाइसर डालने के बाद में यहाँ पर ये लॉक डाल देना होता है। देखिए ये वाला लॉक है वो, ठीक है। यहाँ से डालिए और अंदर की तरफ इसे हमें लगा देना होता है। तो मैं ये लॉक लगा के ले लेता हूँ। बहुत छोटा सा काम है, कोई दिक्कत नहीं होती, खुद से भी कर सकते हैं इसे, या जो लोग इसको सीखना चाहते हैं उनके लिए भी काफ़ी अच्छी वीडियो है ये। तो लॉक को अच्छी तरीके से खांचे में बिठा देना है चेक करके, नहीं तो अगर बराबर नहीं बैठेगा तो ये आगे की तरफ आ जाएगा और साउंड आने लगेगी किट किट करके, जो साउंड पहले पीछे वीडियो में आपने सुना है। तो ये यहाँ पर एक्यूरेट लग गया है। अब दूसरा जो यहाँ पे हमें रैकेट डालना है, इसमें हमें करनी है setting. तो यहाँ पर देखिए एक ये डॉट दिख रहा है और एक ये डॉट, ये एक डॉट, तो ये तीनों डॉट एक्यूरेट आमने सामने है, ठीक है। उसके बाद में हमको एक डॉट जो मिलता है यहाँ पर देखिए ये वाले गियर में, इसी डॉट को हमको इस, इस शाफ्ट की डॉट में मैच करना होता है। कुछ इस तरीके से यहाँ से डालना है और देखिए, ठीक है। अब हमारा वो डॉट ये रहा और ये मैच हो गया, देखिए यहाँ पर, ठीक है। अब मैं आपको इसको दिखा रहा हूँ कैसे मैच है ये। यहाँ पर मैं एक बार थोड़ा जूम करूँगा। एक ये वाला जो डॉट है हमारा यहाँ साफ्ट में और ये रैकेट में है, ये दोनों एकदम मैच है, मैं दिखा रहा हूँ। ये देखिए, एक बार यहाँ से मैं जूम करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखिए, ये पूरी तरीके से मैच हो रहा है, ठीक है। और इसको अब यहाँ से ऐसे ही मैच करके अंदर की तरफ लगा देना है। लगाने के बाद हमको क्या करना है, यहाँ पर हमको एक स्प्रिंग मिलती है, वो मैं लगा के लेता हूँ। तो ये रही स्प्रिंग, और स्प्रिंग को यहाँ से डालना है। डालने के बाद में ये बुश देखिए कॉलर है, कॉलर को अंदर की तरफ डालना है ताकि स्प्रिंग में ये बैठ जाए। इसको डालने के बाद इसके ऊपर एक लॉक लगा देनी है, ये वाली देखिए, ठीक है। यहाँ से ये वाली लॉक यहाँ से लगा देना है और ये लॉक भी बैठ गया यहाँ पर देखिए, ठीक है। लॉक को अच्छी तरीके से बिठाने के बाद यहाँ पर अगर आप चेक करेंगे तो देखिए किक रैकेट हमारा जो है वो काम कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, इधर अभी जो और setting बची हुई है, ये जो दो डॉट यहाँ पर खाली पड़े हुए हैं, इनका क्या होगा। तो दोस्तों मैं इसकी भी बता रहा हूँ इसकी क्या setting होती है। तो इसे जब हम केसिंग में लगा लेते हैं, क्योंकि ये जो हिस्सा है ये हमारा इंजन के अंदर रहता है और ये बाहर रहता है, तो यहाँ पर एक स्प्रिंग लगती है और एक ऊपर से कॉलर लगता है जिसमें इस तरीके के खांचे कटे होते हैं। मैं उसको लगा के दिखा रहा हूँ इसकी पूरी setting. तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो आपके यहाँ पर देखिए ये गियर लगी हुई है और यहाँ से शाफ्ट को, हमारे किक शाफ्ट को यहाँ पर डाल देना है, ठीक है, इस तरीके से। और इसको यहाँ पर घुमा लेना है। जब हम इसको घुमा लेंगे तो यहाँ पर देखिए अब इसका जो रैचेट है नीचे वाला वो फ्री हो गया पूरी तरीके से, ठीक है। आवाज़ नहीं करेगा। जब हम किक को मारते हैं तो इस तरीके से नीचे आता है और पूरे इंजन के जो ये मेन शाफ्ट है उसको भी घुमाता है और जिससे गाड़ी स्टार्ट होती है। और पीछे लगी स्प्रिंग इसको रिटर्न कर लेती है जैसे हम किक को छोड़ते हैं, ठीक है। और ये यहाँ से फ्री हो जाता है पूरी तरीके से, इस तरीके से, ठीक है। अब इसकी मैं मेन केसिंग लगा लेता हूँ ऊपर से और पीछे यहाँ पर जो डॉट बचे बचे हुए हैं उनकी setting बता देता हूँ। तो रैकेट की setting में जो ये इंजन के अंदर का जो पार्ट्स है वो तो अंदर रह गया। उसके बाद में अभी यहाँ पर ये दो डॉट आते हैं, ये दो डॉट का मैं setting बताता हूँ कैसे करना है। स्प्रिंग को यहाँ खांचे पे इस तरीके से सेट करना है। सेट करने के बाद इसको यहाँ पे डाल देना है, देखिए इस तरीके से, ठीक है। अब रैकेट और शाफ्ट का जो डॉट है वो एक्यूरेट मैच हो चुका है। मैच करने के बाद इसे अंदर प्रेस करके ये वाला लॉक यहाँ से लगा देना है, ठीक है। लॉक पकड़ की मदद से ये इजी लग जाता है, वो मैं लॉक लगा के ले रहा हूँ। तो यहाँ पर हर चीज़ एक्यूरेट होने के बाद लॉक लगा देंगे। लॉक इसे पीछे की तरफ नहीं आने देता है, तो कभी भी लॉक को अच्छी तरीके से लगाने के बाद चेक भी कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर एक लॉक पकड़ की मदद से लॉक को लगा के ले लेता हूँ।
किक लाओ इसका। इसका किक लाओ। वो जब इसका setting हो जाएगा तो यहाँ से आराम से चलता रहेगा, आवाज़ नहीं करेगा। अगर setting नहीं होगा तो आवाज़ करेगा। अब देखिए यहाँ से जब हम इसको किक मारते हैं, पकड़ा है हमारा। देखिए जब हम इसको यहाँ से किक मारेंगे तो ये पूरा साफ़ घूमेगा और उसके बाद में जब हम इसको छोड़ देंगे तो यहाँ से स्प्रिंग इसे वापस ले आएगी। बाहर निकालिए इसको। तो हमारी ये टॉपिक सिर्फ़ किक शाफ्ट के ऊपर थी दोस्तों। अगर आप कहेंगे तो मैं पूरे इंजन की setting की भी वीडियो डाल दूँगा। तो आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे kick रैचेट की setting. Thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए।